Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम जानेंगे कि मनी प्लांट कितने प्रकार के होते हैं। भारतीय घरों के लिए जो सबसे बेस्ट मनी प्लांट के पौधे बताए जाते हैं, उनमें green money plant, golden money plant, jade plant, Chinese money plant और तरबूज पेपरोमिया होता है। शहरों में आज आपको हर घर में मनी प्लांट देखने को मिल जाएगा। कहा जाता है कि जिस घर में मनी प्लांट होता है और वो ग्रो कर रहा होता है तो उस घर की आर्थिक स्थिति भी उसी की तरह बढ़ रही होती है। हालाँकि आपका मनी प्लांट कैसे बढ़ेगा और कितना बढ़ेगा, कई बार ये इस बात पर डिपेंड करता है कि आपने किस तरह का और कौन सा मनी प्लांट लगाया है। तो चलिए आज मैं आपको बताऊँगी इसी तरह के खास मनी प्लांट्स के बारे में। तो ये है खास प्रकार के money plants: golden pothos, marble queen pothos, jade pothos और एंजॉय पोथोस सबसे खास प्रकार के मनी प्लांट होते हैं। इनमें गोल्डन पोथोस मनी प्लांट सबसे खास होता है। इसके पत्तों का आकार दिल की तरह होता है और ये पीले या फिर हल्के हरे रंग के होते हैं। इनकी सबसे खास बात ये होती है कि ये कम धूप वाली जगहों में भी पनप जाते हैं, जबकि मार्बल क्वीन पोथोस के पत्ते हरे और सफ़ेद होते हैं। ये पौधे दूसरे पोथोस किस्मों की तुलना में धीमी गति से बढ़ते हैं, यानी अगर आप इस पौधे को अपनी छोटी सी बालकनी में लगाना चाहते हैं तो ये बेहतर है। वहीं जेड पोथोस पौधे की पत्तियाँ हरे रंग की होती है और ये देखने में अंडाकार आकार के होते हैं, जो दूसरे पोथोस पौधों की तुलना में छोटे होते हैं। इन पौधों को आप अपनी टेबल पर भी रख सकते हैं, जबकि एंजॉय पोथोस गोल्डन पोथोस के जैसे ही होते हैं, हालाँकि इसमें छोटे पत्ते होते हैं जो ज़्यादातर सफ़ेद रंग के होते हैं। भारतीय घरों के लिए जो सबसे बेस्ट मनी प्लांट के पौधे बताए जाते हैं उनमें green money plant, golden money plant, jade plant, Chinese money plant और तरबूज पेपरोमिया होता है। इन पौधों को भारतीय घरों के लिए सबसे मुफीद माना जाता है। इनकी लंबाई धीरे धीरे बढ़ती है और ये काफ़ी घने होते हैं। इस वजह से ये जहाँ होते हैं वहाँ हरियाली बनी रहती है। सबसे बड़ी बात कि ये पौधे हानिकारक प्रदूषकों जैसे बेंजीन और जाइलिन को हवा से हटाने के लिए जाने जाते हैं। इन पौधों को भारतीय घरों में सौभाग्य, समृद्धि और धन लाने वाला माना जाता है। मनी प्लांट सिर्फ आपके घर में सुख, समृद्धि और धन ही नहीं लाता, बल्कि आपके घर को रेडिएशन से भी दूर रखता है। दरअसल अगर आप इस पौधे को घर में वाईफाई राउटर के आसपास रखते हैं तो इससे आपके परिवार को स्वास्थ्य के कई लाभ मिल सकते हैं। ये पौधा आपके घर में मौजूद वाईफाई रेडिएशन को कम करता है। ये पौधा खास तौर से उन बुजुर्गों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद साबित होता है जो दिल के दर्द से पीड़ित हैं। मनी प्लांट उगाने के लिए आप एक गमला लीजिए, उसमें मिट्टी के साथ थोड़े कंकड़ मिलाएं और खाद मिलाकर उस गमले में वापस भर दें। फिर इसमें एक छोटा सा मनी प्लांट का पौधा लगा दें। इसमें आपको रोज़ पानी नहीं देना है, एक दिन छोड़कर आपको इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते रहना है।
आप देखेंगे कि ऐसा करने से ये पौधा धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो जाएगा। जब ये पौधा थोड़ा बढ़ जाए तो इसे ऐसी जगह रखें जहाँ धूप अच्छी आती हो। आज के लिए इतना ही। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय।